Hello and welcome to pravipedclasses। तो आप देख सकते हैं आज के वीडियो का टॉपिक है षटक्रिया। आप सोचेंगे कि इससे पहले भी मैंने आपके साथ में षटक्रिया के वीडियोस शेयर किए थे जो छः पार्ट में थे। तो आज इस वीडियो में क्या है, तो आज के वीडियो में जो स्पेशल चीज़ है वो है कि षटक्रिया की जो संपूर्ण जानकारी है वो मैं सिर्फ एक वीडियो में ही आपको दूंगी। और उससे भी अच्छी चीज़ ये है कि आज के वीडियो में जो मैटर मैंने आपको दे रही हूँ इस स्लाइड्स के माध्यम से वो हिंदी में है। एक्सप्लेनेशन तो मैं हमेशा आपको हिंदी इंग्लिश मिक्स देती हूँ, पर आज के वीडियो में एक्सप्लेनेशन हिंदी इंग्लिश रहेगी लेकिन मैटर हिंदी में रहेगा। तो आज का वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें जिससे कि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए देखते हैं षटक्रिया। षटक्रिया या षटकर्म, इन दोनों का मतलब एक ही होता है। यह हमारे शरीर की आंतरिक शुद्धिकरण की प्रक्रिया है। षटक्रिया संस्कृत भाषा के दो शब्दों षट और क्रिया से मिलकर बना है। तो षट का अर्थ होता है छः और क्रिया यानी कि क्लींजिंग, साफ सफाई। तो यहाँ पर षट क्रिया जो है वो हमारे आंतरिक जो अंग होते हैं उनकी साफ सफाई करती है। तो हठ योग प्रदीपिका के अनुसार छः प्रकार की क्रियाएं बताई गई हैं, जो हैं धौती, बस्ती, नेति, त्राटक, नौली और कपालभाति। इनके मैंने सेपरेट वीडियोस भी आपके साथ में शेयर किए हैं, उनके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी, क्योंकि आज के वीडियो में हम बहुत ब्रीफली जानेंगे कि षटक्रिया क्या है। अगर आपको इसको डिटेल्ड में जानना है तो आपको उन वीडियोस को देखना चाहिए जिनमें मैंने हर एक अलग क्रिया, जैसे धौती क्रिया है तो धौती क्रिया का एक सेपरेट वीडियोस आपके साथ में शेयर किया हुआ है। आप वहाँ से जाके धौती की जो डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन है कि धौती क्रिया क्या है, कितने प्रकार है, उन हर एक प्रकार को किस तरह से परफॉर्म करते हैं, बेनिफिट्स, ये सारी चीज़ें मैंने आपको सेपरेट वीडियोस में दी है। आज के वीडियो में हम षट क्रिया को बहुत ब्रीफली, बहुत संक्षेप में जानेंगे, या हम ये भी बोल सकते हैं कि जो मेरे वो पार्ट थे, छः पार्ट थे षट क्रिया के, उनका मैं एक सार लेकर आई हूँ इस वीडियो में। तो अब देखते हैं सबसे पहले हम धौती क्रिया क्या है। तो धौती क्रिया का जो मुख्य उद्देश्य है वो होता है हमारे पाचन तंत्र की पूरी लंबाई में सफाई करना। पाचन तंत्र जो होता है वो हमारे शरीर में हमारे मुंह से लेके हमारे इंटेस्टाइन तक या एनस और रेक्टम तक जाता है। तो ये बहुत लंबा तंत्र होता है हमारे शरीर में पाचन तंत्र। तो यह पाचन तंत्र की पूरी लंबाई में यानी कि मुंह से लेके जो लास्ट इसका ऑर्गन रहता है हमारा रेक्टम और एनस, वहाँ तक की क्लीनिंग होती है धौती क्रिया में। यह हमारे श्वसन पथ, बाहरी कान और आँखों की भी साफ सफाई करता है। धौती जो है वो चार प्रकार की होती है और उनके भी उप प्रकार होते हैं, यानी कि आप देखेंगे जो धौती है चार प्रकार की, जैसे अंतर्धौती, दंत धौती, हृदय धौती और मूल शोधन धौती। तो इनके भी उप प्रकार होते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे कि अंतर्धौती, अंतर्धौती के भी चार प्रकार हैं। तो अंतर्धौती का जो पहला प्रकार है वो है वत्सर धौती, फिर है वरिसर धौती, अग्निसर धौती और बहिष्कृत धौती। तो ये देखिए कि अंतर्धौती, इसका नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, अंतर्धौती यानी कि हमारे इंटरनल जो क्लींजिंग है वो होती है अंतर्धौती में। अंतर्धौती में सबसे पहला जो उसका उप प्रकार है वो है वत्सर धौती। तो वत्सर धौती में हम वायु के माध्यम से अपने शरीर के आंतरिक अंगों की साफ सफाई करते हैं। इसमें हम वायु को अपने गुदा द्वार तक लेके जाते हैं, यानी कि अपने एनस तक लेकर जाते हैं और उसके बाद में उस वायु को हम अपने एनस और रेक्टम के थ्रू बॉडी से बाहर निकालते हैं। ये हो गई वत्सर धौती। फिर है वरिसर धौती। तो वरिसर धौती में हम करते हैं सलाइन वाटर का यूज़। सलाइन वाटर क्या है? सलाइन वाटर का मतलब होता है जो गुनगुना पानी है, उस गुनगुने पानी में छोटा सा चम्मच नमक का डालते हैं और जब नमक पूरा डिज़ोल्व हो जाए, पूरी तरह से घुल जाए उस पानी में, तो उस पानी को हमें पीना होता है और उस पानी को पीने के बाद हमें अपने गुदा द्वार से बाहर निकालना होता है या जो हमारा रेक्टम होता है वहाँ से हम उसको बाहर निकालते हैं। जो हमारा मलाशय जहाँ से निकलता है वहाँ से हम उसको मल के थ्रू अपने शरीर से बाहर निकालते हैं। ये होती है वरिसर धौती। फिर है अग्निसर धौती। तो अग्निसर धौती आप देखेंगे जिस प्रकार से कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास किया जाता है उसी प्रकार से अग्निसर धौती भी की जाती है। अग्निसर धौती में हम बहुत तेज़ तेज़ इनहेल और एक्सहेल करते हैं, यानी कि सांस लेते हैं और सांस को छोड़ते हैं और ये आपको सौ बार करना होता है, जिससे कि हमारा जो पाचन तंत्र है वहाँ पर एक अग्नि प्रज्वलित होती है और वो अग्नि से हमारा जो पाचन तंत्र है वो और ज़्यादा मजबूत होता है और उसके जो कार्य करने की क्षमता है वो भी बढ़ती है। तो ये कहलाती है अग्निसर धौती। जो लास्ट है अंतर्धौती का उप प्रकार वो है बहिष्कृत धौती। तो बहिष्कृत धौती क्या है? बहिष्कृत धौती में हम एयर को सक करके अपने इंटेस्टाइन्स पर रोकते हैं, यानी कि जो वायु है, वायु को हम जैसे पानी पीते हैं ना, उसी प्रकार से हमें वायु को ग्रहण करना होता है और वायु ग्रहण करने के बाद हमें जहाँ पर हमारी इंटेस्टाइन्स होती हैं वहाँ पर उस वायु को रोकना है और उसके बाद में इसको अपने जो गुदा का मार्ग होता है, गुदा मार्ग या एनस होता है, वहाँ से उस वायु को बाहर निकालना है। तो यह कहलाती है बहिष्कृत धौती। अब है सेकंड दंत धौती। तो दंत धौती जो है इसमें या दंत मूल धौती भी इसको बोलते हैं, इसके भी उप प्रकार हैं जो है जिह्वा मूल धौती, कर्णरंध्र धौती और कपाल रंध्र धौती। तो दंत धौती में जो हमारा मुख होता है, यानी कि हमारा जो माउथ होता है, मुंह होता है, उसके आसपास की क्लींजिंग इसमें की जाती है। तो सबसे पहले जो है जीवा मूल धौती। तो जीवा का अर्थ होता है जीभ, हमारी जो टंग होती है। ये जो आप देखेंगे दंत धौती, ये हम अपने डेली लाइफ में क्लींजिंग करते हैं। तो जीवा मूल धौती में हम अपनी जीभ की साफ सफाई करते हैं। कर्णरंध्र धौती यानी कि कान, तो कान की सफाई वो भी आप देखेंगे कि हम रोज़ डेली लाइफ में अपने कानों की साफ सफाई भी करते हैं, तो इसमें अपने कानों की साफ सफाई करनी करनी होती है। और कपाल रंध्र धौती यानी कि आपका जो स्कल है, जो आपका माथा बोलते हैं या हिंदी, शुद्ध हिंदी में बात करें तो ललाट बोलते हैं, उसकी क्लींजिंग करी जाती है, वह कहलाती है दंत धौती। नेक्स्ट है हृदय धौती। हृदय धौती धौती क्रिया का सबसे मुख्य पार्ट है और ज़्यादातर इसको जब सिलेबस में आप देखेंगे ना तो आपको हृदय धौती ही पढ़ाई जाती है। हृदय धौती के तीन पार्ट हैं, दंत दंड धौती, वस्त्र धौती और वमन धौती। दंड धौती में आप देखेंगे कि हल्दी, आपने सुना होगा टर्मरिक रूट, यानी हल्दी की जो सॉफ्ट सी जड़ होती है या लोटस की जड़ भी यूज़ कर सकते हैं हम इसमें, उस जड़ को हमें अपने गुदा मार्ग में डालकर दंड धौती परफॉर्म करी जाती है। उसके बाद है वस्त्र धौती। तो वस्त्र धौती यानी कि कपड़ा, वस्त्र का अर्थ होता है कपड़ा। तो यहाँ पर कपड़े को हम अपने मुंह से, जैसे जिस प्रकार से हम खाना खाते हैं, आप यहाँ पिक्चर में देखेंगे कि उस कपड़े को हम पानी में हल्का सा फुला लेते हैं जिससे कि हमें निगलने में आसानी हो और हमें उसको अपने मुंह से अंदर की तरफ में खाना है और जब वो कपड़ा हम पूरा ख़त्म कर लेंगे तो उसको हमें बाहर निकालना है जिससे कि जो म्यूकस वगैरह होता है वो सारा क्लीन हो सके हमारी बॉडी से। फिर लास्ट है वमन धौती। वमन यानी कि उल्टी करना, या इसको कुंजल धौती भी बोलते हैं। वमन या कुंजल धौती दोनों एक ही चीज़ है। इसमें हम सलाइन वाटर पीते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था सलाइन वाटर यानी कि हल्के गुनगुने पानी में जब नमक पड़ा होता है उसको सलाइन वाटर बोलते हैं। तो जब सलाइन वाटर को हम पीते हैं, ये करीब छः से सात ग्लास पानी हम पीते हैं और उसके बाद में हम उल्टी करते हैं। जिस प्रकार से उल्टी होती है ना, तो यहाँ पर क्या होता है, हमें उल्टी करने के लिए अपनी जो हाथ की उंगलियाँ होती हैं उनको मुंह में डालते हैं और उल्टी करते हैं। वो यानी कि जितना हमने वाटर पिया हुआ है, जल पिया हुआ है, उसको हम अपने मुंह से बाहर निकालते हैं। ये कहलाती है वमन धौती। और उसके बाद है मूल शोधन धौती। मूल शोधन धौती बताने से पहले मैं आपको बता दूं, हृदय धौती, दंत धौती और अंतर धौती, इन सभी का जो अभ्यास है वो आपको खाली पेट करना चाहिए जिससे कि आपको इसके लाभ ज़्यादा प्राप्त होंगे। उसके बाद है मूल शोधन धौती। तो मूल शोधन धौती भी जो है ये हमारे जो एनस होता है वहाँ की क्लींजिंग इसमें करी जाती है। और मूल शोधन धौती करने के लिए सबसे अच्छा रहता है कि आप जो बहती हुई नदी हो, जो ज़्यादा गहरी ना हो, वहाँ पर इसका अभ्यास किया जाए। यहाँ पर आपके मलाशय की साफ़ सफाई होती है, जो हमारे शरीर में मलाशय होता है जहाँ से मल बाहर निकलता है, वहाँ की साफ़ सफाई मूल शोधन धौती के अंतर्गत आती है। तो ये हो गए धौती और धौती के प्रकार और उसके उपप्रकार। अब हम देखते हैं सेकंड जो है बस्ती क्रिया।
बस्ती क्रिया क्या है? बस्ती क्रिया में हमारे कोलोन की क्लींजिंग होती है। कोलोन क्या है? कोलोन हमारे इंटेस्टाइन का ही एक पार्ट होता है। तो कोलोन की क्लींजिंग की जो प्रक्रिया है वो बस्ती क्रिया में होती है। जो बस्ती क्रिया है वह दो, दो प्रकार की होती है। एक है जल बस्ती और दूसरी है स्थल या वायु बस्ती। कुछ जगह पर आपको स्थल बस्ती मिलेगा या कुछ जगह पर हो सकता है आपको वायु बस्ती मिले, तो दोनों एक ही चीज़ है। तो जल बस्ती क्या है? जल बस्ती करने के लिए आ, हमारा जो एनस होता है यानी कि हमारा गुदा होता है और जो लार्ज इंटेस्टाइन है उसको हम जल से भरते हैं, यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन जो है हमारा, या हम बोल सकते हैं एनस है, वहाँ से हम जल को अपने लार्ज इंटेस्टाइन्स पे भरते हैं और हम फिर उसी मार्ग से उस जो जल हमने अंदर की तरफ इंटेस्टाइन्स पे लिया था अपनी, उसी मार्ग से हम उस जल को बाहर निकालते हैं, तो वह कहलाती है जल बस्ती। उसके बाद है सेकंड स्थल या वायु बस्ती। तो वायु बस्ती या स्थल बस्ती आपको नाम से क्लियर होगा। जिस प्रकार से हम जल बस्ती में जल को भर रहे थे अपने गुदा मार्ग से, उसी प्रकार से स्थल या वायु बस्ती में हम वायु को अपने गुदा मार्ग से भरते हैं और उस वायु को फिर उसी मार्ग से बाहर निकालते हैं। तो इससे हमारे कोलोन की क्लींजिंग होती है। नेक्स्ट है नेति क्रिया। नेति क्रिया जो है ये हमारे नाक की नली की साफ सफाई होती है। इसमें जो आपका नसल पैसेज होता है उसकी क्लीनिंग करी जाती है नेति क्रिया में। यह चार प्रकार की होती है। पहली है सूत्र नेति, जल नेति, दुग्ध नेति और घृत नेति। तो सूत्र नेति, सूत्र यानी कि धागा या थ्रेड जिसको बोलते हैं, और या कैथेटर ट्यूब भी आता है, स्पेशली वो नेति क्रिया के लिए ही बनाया गया है। तो आप उस ट्यूब की मदद से आपको अपने एक नॉस्ट्रिल से डालकर दूसरी नॉस्ट्रिल से निकालना है, या इसका जो और वर्जन है उसमें एक नॉस्ट्रिल से लेकर हम अपने मुंह से निकाल कर उसकी क्लींजिंग करते हैं। तो यहाँ पर आपकी जो नसल पैसेज है यानी कि हमारी जो नाक की नली है उसकी साफ सफाई होती है। फिर है जल नेति। जल नेति में हम अपने एक नॉस्ट्रिल से पानी को डालते हैं। यहाँ नेति पॉट का यूज़ करते हैं, आप देख सकते हैं इस पिक्चर में भी नेति पॉट का यूज़ करते हुए हमें अपने एक नॉस्ट्रिल से पानी डालना है और दूसरे नॉस्ट्रिल से उस जल को बाहर निकालना है। फिर सेम प्रक्रिया, जिस नॉस्ट्रिल से हमने पानी बाहर निकाला था उस नॉस्ट्रिल से पानी को अंदर डालना है और दूसरी नॉस्ट्रिल से पानी को बाहर निकालना है। यह कहलाती है जल नेति। फिर है दुग्ध नेति। दुग्ध नेति और घृत नेति, जिस प्रकार से आप जल नेति परफॉर्म करते हैं उसी प्रकार से आप दुग्ध नेति और घृत नेति परफॉर्म करते हैं। यहाँ भी आपको नेति पॉट का यूज़ करना है और जो दुग्ध है उसको उस पॉट में भरना है, यानी कि दूध को। जो दूध होगा वो भी ल्यूकवार्म होना चाहिए।
जल नेति के लिए जो आप जल ले रहे हैं वो भी ल्यूकवार्म वाटर होना चाहिए, यानी कि हल्का गुनगुना पानी और उसमें हल्का सा नमक पड़ा हुआ। और नमक जब भी आप सलाइन वाटर यूज़ करें, ये चीज़ ध्यान रखें कि वो नमक उस पानी में पूरी तरह से डिज़ोल्व होना होना चाहिए, यानी कि घुल जाना चाहिए। तो दुग्ध नेति में हल्के गुनगुने दूध का यूज़ करना है और अपने एक नॉस्ट्रिल से दूध को अंदर डालना है और दूसरी नॉस्ट्रिल से बाहर निकालना है। सेम प्रोसेस आपको दूसरी नॉस्ट्रिल से भी करना है। उसके बाद घृत नेति में आपको हल्के गुनगुने घी की ज़रूरत होगी, इसको भी आपको उस नेति पॉट में डालना है और सेम प्रोसेस एक नॉस्ट्रिल से घी डालकर दूसरी नॉस्ट्रिल से निकालना है। फिर आपको उसी नॉस्ट्रिल से, दूसरी नॉस्ट्रिल से निकालकर जिससे आपने घी को निकाला था उस नॉस्ट्रिल से डालकर दूसरे नॉस्ट्रिल से बाहर निकालना है। तो यह कहलाती है घृत नेति। अब है त्राटक क्रिया। त्राटक क्रिया क्या है? यह क्रिया से हमारी आँखों की साफ सफाई होती है, यानी कि ये क्रिया से हमारी आइज़ क्लींजिंग क्रिया भी इसको बोलते हैं। तो इससे ये दो प्रकार की होती है, एक इसको बोलते हैं अंतर्त्राटक और बहिर्त्राटक। अंतर्त्राटक क्या होता है? अंतर्त्राटक में हम अपने आँख को बंद करके अपने आज्ञा चक्र पे अपना पूरा का पूरा जो ध्यान है उसको केंद्रित करते हैं और त्राटक करते हैं। ये कहलाता है अंतर्त्राटक। बहिर्त्राटक में हम अपनी आँखों को खोलकर सामने एक शिवलिंग भी रख सकते हैं या आप एक कैंडल का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये जो भी चीज़ है ये आप अपने आँखों के जस्ट सामने थोड़ी सी दूरी पे रखें, जिससे कि आपको अपने सर को झुकाना भी ना पड़े, ना ऊपर उठाना पड़े। और आपको उस पर्टिकुलर, जैसे आपने अगर मोमबत्ती का यूज़ किया है, कैंडल का यूज़ किया है, तो आपको उसकी लौ को देखना है और तब तक देखना है जब तक कि आपकी आँखों से आँसू ना आने लगे। तो ये कहलाता है बहिर्त्राटक। फिर है नौली क्रिया। नौली क्रिया हमारे पेट की मांसपेशियों को मजबूत करता है और उसकी क्लींजिंग करता है, यानी उसकी साफ सफाई करता है। नौली क्रिया तीन प्रकार की होती है, दक्षिण नौली, वाम नौली और मध्यमा नौली। तो दक्षिण नौली आपको इनके नाम से ही क्लियर होगा। दक्षिण नौली में जो हमारे पेट की मांसपेशी होती है, स्पेशली रेक्टस एब्डोमिनस मसल जो होती है, जिसको सिक्स पैक एब्स भी मसल बोलते हैं हम लोग, उस मसल को यूज़ करना होता है नौली में। तो वो जब हम दक्षिण नौली परफॉर्म करते हैं तो हमें अपने रेक्टस एब्डोमिनस मसल को दक्षिण की तरफ, यानी कि आपके दाएँ तरफ उस मसल को लेकर जाना होता है। और अगर हम वाम नौली परफॉर्म कर रहे हैं तो आपको अपने बाईं तरफ आपकी रेक्टस एब्डोमिनस को लेकर जाना है। और जब हम मध्यमा नौली परफॉर्म करते हैं तो वो पूरी मसल को आपको मध्य में रखना है। आप इसकी प्रैक्टिस सबसे पहले मध्यमा नौली करें, फिर आप वाम नौली और दक्षिण नौली का अभ्यास करें। तो यह कहलाती है नौली क्रिया। नेक्स्ट है कपालभाति क्रिया।
कपालभाति यानी कि स्कल शाइनिंग, यह हमारे जो कपाल होता है उसकी क्लींजिंग करता है। यह तीन प्रकार के होते हैं, एक है वातक्रम कपालभाति, व्युत्क्रम कपालभाति और शीतक्रम कपालभाति। वातक्रम कपालभाति जिस तरह से कपालभाति प्राणायाम किया जाता है उसी प्रकार से वातक्रम कपालभाति का भी अभ्यास करते हैं, यानी कि हम अपने जो इनहेलिंग और एक्सहेलिंग का प्रोसेस है, जिस तरह से रैपिडली इनहेल और एक्सहेल किया जाता है, यानी कि हम अपने नॉस्ट्रिल से सांस को लेते हैं और नॉस्ट्रिल से ही सांस को छोड़ते हैं, और ये जो प्रोसेस होता है इनहेलिंग और एक्सहेलिंग का, ये बहुत तेज़, बहुत स्पीड में करा जाता है, तो इसको कहते हैं वातक्रम कपालभाति। व्युत्क्रम कपालभाति में जल का यूज़ करते हैं, सलाइन वाटर यानी का यूज़ करते हैं। व्युत्क्रम कपालभाति में आपको अपने हाथ की हथेली में जल को लेना है और अपने नॉस्ट्रिल से उस जल को अंदर की तरफ खींचना है, सक करना है और अपने मुंह से बाहर निकालना है। आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं, ये व्युत्क्रम कपालभाति का अभ्यास कर रही है। तो आपको नाक से जल को लेना है और मुंह से बाहर निकालना है। वहीं शीतक्रम कपालभाति में हम उस जल को पीते हैं, सलाइन वाटर को, और उसके बाद में हम अपनी जो नॉस्ट्रिल्स होती हैं, हमारी नासिकाएं होती हैं, उनसे उस जल को बाहर निकालते हैं। तो यह कहलाती है शीतक्रम कपालभाति। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपको इन सारी क्रियाओं की डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूँगी, आप वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। धन्यवाद।